तो मानसून सत्र का आगाज मध्य प्रदेश में होने जा रहा है और इसी विधानसभा में कांग्रेस पार्टी सरकार को जमकर घेरने की तैयारी कर रही है। पाँच ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर कांग्रेस पार्टी ने अपनी रणनीति को धार दे दिया है। बड़ी बात यह है कि महाकाल लोक में जिस तरह से सप्तऋषियों की मूर्तियाँ टूटी और उसमें करप्शन को लेकर कई तरह के गंभीर आरोप लगाए हैं कांग्रेस पार्टी ने। इसके साथ साथ सतपुड़ा भवन में हजारों करोड़ के घपले की फाइल जल गई, ये कांग्रेस का आरोप है। आदिवासियों पर अत्याचार का मुद्दा भी सदन में बेहद गंभीरता से गूंजेगा, क्योंकि सत्र शुरू होने से पहले ही कांग्रेस पार्टी ने राज्यपाल से मिलकर आदिवासियों पर अत्याचार की बात सामने रख दी है। यानी कि जिस तरह से आदिवासी के ऊपर पेशाब किया गया वो मुद्दा और लगातार जो हंगामे हो रहे हैं या कहें लगातार जो घटनाएँ घट रही हैं उसको लेकर कांग्रेस पार्टी घेरेगी। साथ ही साथ महँगाई का एक मुद्दा है, महँगाई और अपराध का मुद्दा कांग्रेस पार्टी सदन में उठाती नजर आएगी। तो पाँच बड़े मुद्दे हैं जिनको लेकर कांग्रेस ने कमर कस ली है। वहीं सरकार को भी पता है कि ये सत्र जो है बहुत बड़ा नहीं है, अनुपूरक बजट इसमें आना है। पच्चीस हजार करोड़ का अनुपूरक बजट, जिसमें पाँच हजार करोड़ लाडली बहना योजना के लिए निकाला जाएगा। तो सरकार के लिए सत्र बहुत इंपॉर्टेंट है, अनुपूरक बजट को पास कराना है। लेकिन इस बीच में जो विपक्ष की धार है उसको कुंद करने की रणनीति सीएम हाउस में बनी है और कैसे हर मुद्दे का जवाब देना है और हर मुद्दे पर आंकड़ों के हिसाब से जवाब देना और दिग्विजय सिंह और कमलनाथ के शासन में जो हुआ उसको काउंटर के तौर पर यहाँ पर पेश करने की रणनीति बीजेपी ने बनाई है। लेकिन विधानसभा चुनाव से पहले इस सत्र में, यानी कि जनता की अदालत में जाने के पहले इस सत्र में कांग्रेस पार्टी एक तरह से अटैकिंग मोड में होगी, वहीं विपक्ष को कुंद करने की रणनीति मुख्यमंत्री शिवराज सिंह और उनकी टीम ने बनाई है। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि किसकी रणनीति ज़्यादा कारगर होती है, लेकिन इतना तय है कि अगले पाँच दिन मध्य प्रदेश में विधानसभा के लिहाज से हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं। कैमरा पर्सन आशु के साथ Akhilesh सोलंकी, भारत 24, भोपाल।